हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? चलिए हम लोग इस मुद्दे पर बात करने वाले हैं DRUGTECHNICALADVISORYBOARD और ड्रग कंसल्टेटिव कमेटी के बारे में। ठीक है, ये जो टॉपिक है ये इंपॉर्टेंट हो जाता है काफी, इसके मेंबर्स वगैरह भी काफी पूछे जा सकते हैं, इसके फंक्शंस भी पूछे जा सकते हैं। तो ये ज्यादातर डीआई और जीपैट एग्जामिनेशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। फार्मासिस्ट के एग्जामिनेशन के लिए थोड़ा सा बस पूछ लिया जाता है कि DTAB है क्या, बस इतनी जानकारी होनी चाहिए आपके पास। और इसमें बाकी nominated members, ex officio members कितने होते हैं, तो ये टॉपिक जो है ये ज्यादातर फार्मासिस्ट एग्जामिनेशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट नहीं होता, ये इंपॉर्टेंट होता है जीपैट और डीआई एग्जामिनेशन के लिए। So if you are targeting for the GPAT examination, drug inspector examination, definitely this topic is going to be helpful. For the pharmacist examination ये थोड़ा सा कम इंपॉर्टेंट है। तो चलिए हम लोग बात करते हैं DRUGTECHNICALADVISORYBOARD के बारे में बात करते हैं। ठीक है, देखिए ये कहां से आप पढ़ सकते हो इसको, DRUGTECHNICALADVISORYBOARD। आप वेबसाइट पर जाओ सीडीएससीओ की, जो कि रेगुलेटरी एजेंसी है या रेगुलेटरी बॉडी है इंडिया की। ठीक है, तो कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन मैं स्क्रीनशॉट से ही चीज आपको बता दूं। Directorate general of health services, ठीक है, ministry of health and family welfare, government of India, किसके अंडर में आता है, इसका हेड कौन है, डीसीजीआई, ये बात आपको समझना होगा। वहां देखो एक लिखा हुआ है DTAB DCC, एक सेक्शन है, वहां से आप इसके बारे में थोड़ा सा और डिटेल में पढ़ सकते हो। ठीक है, so we are going to talk about DRUGTECHNICALADVISORYBOARD, drug consultative committee, यानी कि ड्रग से रिलेटेड टेक्निकल मैटर पे एडवाइस देने वाला बोर्ड। सिंपल सी बात, अगर मतलब निकालो तो ड्रग जैसे टेक्निकल मैटर पर एडवाइस देने वाला बोर्ड किसको, सेंट्रल गवर्नमेंट को। ठीक है, तो जब सेंट्रल गवर्नमेंट को ड्रग्स एसोसिएटेड टेक्निकल मैटर्स पे एडवाइस लेना होता है, यानी कि ये एडवाइजरी बॉडी है, तो इनकी सलाह मानी भी जा सकती है, नहीं भी मानी जा सकती है। It is not binding in nature, not binding in nature, ये बात आपको समझना पड़ेगा। जरूरी नहीं कि बोल दिए तो सब कुछ इंप्लीमेंट हो जाएगा। It whole and sole depends on government decision कि गवर्नमेंट क्या एग्जैक्टली चाह रही है। सो फाइनल बॉल जो होगी वो गवर्नमेंट के हाथ में होगी। ठीक है, ये सेंट्रल गवर्नमेंट को सजेशन देते हैं, रिकमेंडेशंस अपने देते हैं, एडवाइस देते हैं। So that's why its name is advisory board. Advice देना काम है इनका, ऐसे होना चाहिए, सड़क ऐसी बननी चाहिए, ये होना चाहिए, वो होना चाहिए, बिल्कुल लीडर वाली भाषा ये बोलते हैं। ठीक है, ड्रग कंसल्टेटिव यानी ड्रग्स के मैटर पर कंसल्टेट करने वाली है, कंसल्टेशन प्रोवाइड करने वाली कमेटी, कुछ भी टेक्निकल मैटर पे एसोसिएटेड है। दोनों के बीच में क्या की डिफरेंस है वो थोड़ा सा भी जानने की कोशिश करेंगे और आप भी बताएंगे कि क्या डिफरेंस आपको समझ में आया और क्या डिफरेंस होता है एग्जैक्टली।
तो let's talk about the DTAB and drug consultative committee के बारे में हम लोग थोड़ा सा जान लेते हैं। ठीक है, DRUGTECHNICALADVISORYBOARD किसको कहते हैं एग्जैक्टली? सो नाम पहले यही जान लीजिए कि ये DTAB किसके अंडर में आता है, ये Drugsandcosmeticact, ठीक है, ये बात आपको समझना पड़ेगा। DTAB is constituted by central government, ये जो लाइन लिखी है ना ये बहुत इंपॉर्टेंट है। स्टेट गवर्नमेंट इसको कंस्टिट्यूट नहीं करती है, बोर्ड है। तो कोई चीज बोर्ड है, बोर्ड का मतलब हो गया कि एक चेयरमैन होगा। जैसे यूपीएससी का कोई इंटरव्यू देने जाएगा तो उसमें एक चेयरमैन होगा और उसके मेंबर्स होंगे, बोर्ड एंड इट मेंबर्स, ठीक है। तो कॉन्स्टिट्यूटेड बाय, तो यहाँ पर एक चेयरमैन भी होगा और कुछ मेंबर्स भी होंगे, और चेयरमैन उसी मेंबर्स में से कोई बंदे को चेयरमैन हम लोग सेलेक्ट कर लेंगे। DTAB is constituted by central government. देखिए ध्यान से मैं लाइन पढ़ रहा हूँ ताकि आपको समझ में आए। टू एडवाइस किसको, the central and state government. चूँकि इसको रिक्रूटमेंट, इसका जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो सेंट्रल गवर्नमेंट करता है। सवाल आपसे पूछ दिया जाएगा रिकॉन्स्टिट्यूटेड या constituted by state government, no, it's totally correct, but yes it is going to give advice to both central as well as state government, but constitution का काम केवल एंड केवल सेंट्रल गवर्नमेंट का है। Make sure that on technical matters arising out of administration of DNC Act, DNC Act को इंप्लीमेंट करने के लिए, लागू करने के लिए अगर कोई बाधा आ रही, कोई प्रॉब्लम आ रही, कुछ भी आ रही है, उससे एसोसिएटेड कोई भी मैटर है, तो ये कमेटी डील करेगी DRUGTECHNICALADVISORYBOARD। और किसको राय मशवरा देगी, किसको एडवाइस देगी, central government as well as state government both, but constitution is the only and only right of central government. No state government is involved in the constitution of this committee. So totally how many members are there? Totally 18 members are there. If you talk about the members, उसमें इलेक्टेड मेंबर्स होते हैं। कितने? 5 होते हैं। 18 में से 5 इलेक्टेड। कुछ इलेक्टेड होंगे, कुछ नॉमिनेटेड होंगे, कुछ एक्स ऑफिशियो होंगे। तो ये जो एक्स ऑफिशियो वाले होते हैं ना, ये बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं, इनको पढ़ के जाना होता है। जीपट और नाइपर और डीआई में बहुत पूछा जाता है एक्स ऑफिशियो मेंबर्स। कभी-कभी फार्मासिस्ट के भी एग्जामिनेशन में पूछ दिया जाता है ये चीज, ठीक है। तो अब देखो इसमें लिखा हुआ है कि मैं सारे पॉइंट जो है एक साथ एलेबोरेट कर लेता हूं। अ टीचर इन फार्मेसी, एक teacher in pharmacy pharmaceutical chemistry या कोग्नोसी पीसीआई द्वारा सेलेक्टेड होना चाहिए। एक मेडिसिन और फार्मास्यूटिक्स में एमसीआई मेडिकल काउंसिल द्वारा होना चाहिए। एक फार्माकोलॉजिस्ट होना चाहिए इलेक्टेड बाय आईसीएमआर, इलेक्शन से होना चाहिए। सेंट्रल मेडिकल एसोसिएशन से होना चाहिए, इंडियन PHARMACEUTICAL आईपीए से होना चाहिए। तो ये थोड़ा सा देख लेना कि एक एमसीआई का मेंबर होगा, एक, एक फार्मेसी का बंदा होगा, टीचर होगा, एक आईसीएमआर का होगा, एक सेंट्रल मेडिकल एसोसिएशन का होगा, एक इंडियन PHARMACEUTICAL एसोसिएशन का होगा, ये सारी चीजें। Totally 5 members are there. Got the point? Elected members.
अब नॉमिनेटेड जरा देखते हैं कि नॉमिनेटेड कितने हैं। देखो नॉमिनेटेड भी पाँच है, इलेक्टेड पाँच है, नॉमिनेटेड पाँच है, यानी दस हो गए, यानी कि एक्स ऑफिशियो कितने होंगे, आठ होंगे। ये बात आपको याद रखनी होगी। Two percent nominated by central government who is in charge of drug control in states, जो कि स्टेट्स की भी देखभाल करेगा। एक पर्सन इंडस्ट्री से जो कि नॉमिनेट होगा सेंट्रल गवर्नमेंट। जब पूरा पूरा बनाने का काम जो है कौन कर रहा है, सेंट्रल गवर्नमेंट, तो नॉमिनेट भी सेंट्रल गवर्नमेंट करेगा, ठीक है। Government analyst nominated by central government, हर जगह नॉमिनेटेड बाय सेंट्रल गवर्नमेंट। अब ये जो गवर्नमेंट एनालिस्ट होता है इसकी पोस्ट आती है सेंट्रल लेवल पे भी आती है, स्टेट लेवल पे। तो स्टेट लेवल पे जो स्टेट पीएससी है, ठीक है, बिहार के Bihar public service commission, UP के UP PSC, Maharashtra Maharashtra public service commission, Madhya Pradesh public service commission, Uttarakhand public service commission. So these type of public service commission, they are going to release the vacancy, they are going to release the advertisement for the government analyst post. So government analyst की पोस्ट भी काफी अच्छी होती है, आपको इसको ध्यान देना चाहिए, ठीक है। Now coming on the ex officio members, कौन कौन से होते हैं एक्स ऑफिशियो मेंबर्स? एट होते हैं। और इसमें जो चेयरमैन, मैंने कहा ना ये बोर्ड है तो इसमें चेयरमैन होगा, तो चेयरमैन कौन होगा? Director general of health services, DGHS, DGHS, ये आपको समझना पड़ेगा। मेंबर सेक्रेटरी कौन होता है? Drug controller general of India, DCGI, ठीक है, ये बात आपको समझना पड़ेगा। Director central drug laboratory Kolkata, ये सवाल मैंने पिछले वीडियोस में पूछा था और कुछ बच्चों ने रिस्पॉन्ड भी किया था। Director central research institute Kasauli Himachal Pradesh, ठीक है, कसौली हिमाचल। आईवीआरआई, आईवीआरआई इज्जत नगर कहाँ है? बरेली में। बहुत ज्यादा पूछा जाता है ये नाइपर में सवाल, ठीक है। प्रेसिडेंट पीसीआई, तो पीसीआई के जो प्रेसिडेंट होते हैं वो भी इसके मेंबर्स होते हैं, ये समझना। President MCI medical council of India, director central drug research CDRI Lucknow, CDRI Lucknow के जो डायरेक्टर हैं वो भी इसके मेंबर हैं, तो ये बात समझना पड़ेगा। ये चेयरमैन एक, सेक्रेटरी दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात, आठ, तो इन चारों का नाम आपको याद रखना है, पूछ लिया जाएगा। Below mention is the ex officio secretary associated with DTAB, तो ex officio members associated with ये हो जाएगा, तो इसमें नाम दे देगा, तो ये इसमें ये जो पढ़े रहोगे इसी में से आएगा, ठीक है, इसको ध्यान से देख लेना क्या क्या है। ये देखो एक मैंने स्क्रीनशॉट ली है कि इसमें देखो मीटिंग हुई है, तो कैसे मीटिंग ये लोग मिनट्स ऑफ द मीटिंग को कैसे प्रेस रिलीज करके करते हैं। तो देखो प्रेजेंट में सुनील कुमार डीजीएचएस, देखो मैंने वो बताया ना उसमें कौन कौन होते हैं, डीजीएचएस हो गए, drug controller general of India हो गए, सीडीएल लेबोरेटरी हो गए, देखो हिमाचल प्रदेश वाले आईवीआरआई, प्रेसिडेंट पीसीआई और ये सीडीआरआई के, तो ये देखो सारे हैं ना मेंबर, ये ये सब आईपीए बेंगलुरु, तो ये सब मेंबर्स हैं इसके। ये दिखाने के लिए मैंने कि ये कौन कौन काम कर रहे हैं, कैसे कैसे मेंबर्स हैं, कौन क्या है। अब देखो ये जो नॉमिनेटेड और इलेक्टेड मेंबर हैं ये तीन साल के लिए ऑफिस करते हैं, लेकिन दोबारा से ये फिर से सेलेक्ट हो सकते हैं रीनॉमिनेशन के लिए वो, ठीक है। बाकी DTAB कभी-कभी न्यूज में भी होता है, जैसे ये मेडिकल डिवाइसेस वगैरह सारी चीजें, ये इस पे भी ये सजेशन देते रहते हैं। इसमें लिखा हुआ ना, the health ministry said that decision was taken after health ministry, यानी सरकार Was taken after consultation with Drug Technical Advisory Board, the apex decision making body on technical matter related to drug. यही दैट्स द पॉइंट जिसके बारे में मैं बात करने वाला हूं। यही DCC से इसको डिफरेंशिएट करता है। That's the main point I was talking about. यहां पर लिखा हुआ है एपेक्स बॉडी है to give the suggestion on technical matters on drug. What the point? ठीक है, ये सारी चीजें, move to prohibit sale distribution of this this this, ठीक है, ये सारी चीजें। अब देखो बैन और अप्रूवल कौन करता है? डीसीजीआई के हाथ में होगा। तो किसके डीसीजीआई के लिए थोड़ी फैसला की फैसला ले लिया, इन्हीं सब कमेटी के सजेशन के ऊपर वो फैसला लेता है। Now talking about the drug consultative committee, देखिए ये भी एक एडवाइजरी कंसल्टेशन का काम करती है, सुझाव देती है for the central government, state government and DTAB. DTAB को भी सुझाव देने का काम करती है ये ड्रग कंसल्टेटिव कमेटी। समझ गए आप? ये बात आपको समझना पड़ेगा। दो representative nominated by central government होते हैं और एक नॉमिनेटेड होता है स्टेट गवर्नमेंट से। Nominee of each of the state government, each word याद रखना, ध्यान से स्क्रीन को पॉज करके देख लेना, ठीक है, ये चीज समझना पड़ेगा। To secure uniformity in the throughout the India, ये सारी चीजें समझना पड़ेगा। DCC बहुत ज्यादा नहीं पूछा जाता, ठीक है, इसके बारे में देख लो आप। यहाँ पर हमारे जो प्रेजेंटली जब वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ मैं, तब डीसीजीआई जो है वीजी सोबानी, हो सकता है कि जब आप वीडियो देख रहे हो तो शायद चेंज हो गए हो, ये सारी चीजें, ठीक है। एक ऑर्गेनोग्राम हम लोग देख लेते हैं कि DTAB DCC डिवीजन में कौन कौन होता है, जैसे डीसीजीआई, डीडीसी, एडीसी, तो ये सारे किसकी, ये ये ऐसे बंदे होते हैं, ये बड़े वाले होते हैं, ये किसकी मदद से काम करते हैं? डीआई की मदद से काम करते हैं। तो ये सारी वैकेंसी सीडीएसयू में डीआई की आती है, कौन निकालता है? यूपीएससी, यूपीएससी के थ्रू इनकी भर्ती होती है। फिर एडीआई हो गए, फिर देखो ये सारी चीजें, ये ये सारी पूरा ये ऑर्गेनोग्राम मैंने दिखाने की कोशिश किया कि कहां पर डीआई का रिक्रूटमेंट होता है, कहां पर एडीआई का रिक्रूटमेंट होता है, कहां पर गवर्नमेंट एनालिस्ट का रिक्रूटमेंट होता है। तो इनकी जिम्मेदारियां क्या क्या होती है, इनकी फंक्शनैलिटीज क्या होती है, DTAB DCC की, कोऑर्डिनेट करना DTAB मीटिंग का और ये सारी चीजें, एडवाइस करना सेंट्रल गवर्नमेंट को, स्टेट गवर्नमेंट को टेक्निकल मैटर पे, जो कि डील करता है डीएनसी एक्ट 1940 से, ठीक है, ये सारी चीजें। और इंडिया को, इंडियन गवर्नमेंट को, सेंट्रल गवर्नमेंट को सजेस्ट करना किसी भी टेक्निकल मैटर पे, ये इनका मेनली काम होता है, वो मैं पहले ही बता चुका हूँ, ठीक है। अब देखो ये अमेंडमेंट भी इनिशिएट कर सकते हैं drugs and cosmetic act rule as per the recommendations of DTAB and coordinate with the ministry of health and family welfare for draft and final gazette notification. ये आपको समझना पड़ेगा कि सरकार को अगर डीएनसी एक्ट में कुछ चेंज करना हो प्रावधान में, अभी हो हल्ला बड़ा मचा हुआ था डीएनसी एक्ट में, सेक्शन 12 में शायद चेंज किया गया है, तो बड़ा हो हल्ला मचा था कि नहीं कोई भी अब डिस्ट्रीब्यूट कर सकेगा ऐसा वैसा, सब बड़ी दुनियादारी थी, ठीक है। तो सरकार ऐसा नहीं कि मुंह उठा के आए और पूरा चेंज कर दी, तो सजेशन कौन देगा उस क्लॉज में, कौन कौन से क्लॉज बाय क्लॉज क्या डिस्कशन होना चाहिए, क्या क्या चीजें होनी चाहिए, ये सब, ठीक है। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, अपना ध्यान रखिए, बिल्कुल पढ़ाई आप करते रहिए शानदार तरीके से। नमस्कार।